चलिए आज सुनते हैं Kum bolo, एक छोटी सी बच्ची की कहानी। एक छोटी सी बच्ची थी और उसका नाम आंचल था। वो बहुत प्यारी थी। उसे चित्र बनाना बहुत अच्छा लगता था। सभी उसकी चित्रकला की प्रशंसा भी करते थे। पढ़ने में भी वो बहुत तेज थी। अपने सभी काम खुद ही कर लेती थी। यहाँ तक कि रोज जब माँ दूध का ग्लास उसे देती थी तो वो चटपट से पी जाती थी। खूब सब्जियां खाती थी और माँ का कहना मानती भी थी। लेकिन वो बोलती बहुत ज्यादा थी और उसकी इस बातों से माँ अक्सर परेशान हो जाती थी। एक बार माँ ने उसे कहा कि आंचल, म अक्षर से शुरू होने वाले तीन शब्द लिखो और उनके चित्र बनाओ। आंचल ने तीन शब्द लिखे, माँ से मेंढक, माँ से मुर्गा और माँ से माँ। वो माँ के पास आई और उन्हें चित्र दिखाए। माँ ने उससे पूछा, अच्छा आंचल बेटा, तुम्हें इस तीनों में से सबसे अच्छा कौन लगता है? आंचल ने बोला, माँ। माँ ने मुस्कुराया और बोला, और उसके बाद? उसके बाद, उसके बाद मुझे मुर्गा और फिर मेंढक ये पसंद है। अब ये बताओ कि ऐसा क्यों है? जब माँ ने ऐसा पूछा तो आंचल ने उत्तर दिया, वो इसलिए कि सभी की सबसे प्यारी होती है माँ, क्योंकि वो बहुत प्यार करती है, बिल्कुल आपकी तरह। फिर मुर्गा, क्योंकि वो सुबह।